आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ तो एक एक करके देख लेते हैं ए पार्ट में हमें क्या किवन है कि Ferric Hydroxide को हमने Mix किया है Arsenic Sulfide Sol के साथ तो क्या होगा तो ए पार्ट में अगर हम देखें जो हमारा Ferric Hydroxide है Fe, OH का Whole Thrice यह क्या है यह हमारे पास Positively Charged Sol है ठीक है, Positively Charged और वहीं अगर हम देखें Arsenic Sulfide को As2, As3 यह कैसा है हमारा यह negatively charged है negatively charged और इन दोनों को अगर साथ में लाएंगे Mix करेंगे, तो क्या होगा यह दोनों क्योंकि इनके उपर opposite charges है तो charges neutralize हो जाएंगे जिस वज़े से क्या हो जाएगा coagulation हो जाएगा coagulation हो जाएगा ठीक है, क्योंकि charges क्या करेंगे तो उसे को neutralize कर देंगे तो बड़े-बड़े associates बन जाएंगे और वो क्या करेंगे PPT का formation कर देंगे and that thing is known as coagulation ठीक है, next part देखते है अब B part में क्या कहा गया है कि ferric chloride solution को हमने mix कर दिया है freshly prepared precipitate of ferric hydroxide ठीक है, तो हमारे पास क्या है PPT है, ferric hydroxide का Fe OH के whole thrice का sorry Fe OH whole thrice यह हमारे पास क्या PPT है ठीक है, तो इसमें क्या करा है हमने, इसमें add करा है ferric chloride solution ठीक है, तो ferric chloride solution जब इसमें हम add करेंगे FeCl3, तो यहाँ देखने के लिए मिल रहा है, कि जो Fe है यह हमारे पास common है तो हमें पता है, peptization में क्या होता है कि जो common iron होता है वो जाके adsorb हो जाता है तो यहाँ क्या होगा, Fe OH whole thrice पे Fe plus जाके adsorb हो जाएगा, ठीक है और जब Fe plus 3 जाके adsorb हो जाएगा ठीक है, तो क्या होगा यहाँ से इस पे charge develop हो जाएगा और अलग-अलग molecules पे जो charge होगा उसकी वज़े से आपस में repulsion होगी, और repulsion की वज़े से क्या होगा, यह जो हमारा precipitate बन चुका था, इसका colloidal solve बन जाएगा, ठीक है तो this process is known as peptization peptization ठीक है, तो इस question का इस part का answer क्या है, peptization अब next part देख लेते हैं next part में हम को कहा गया है कि H2S gas को हमने पास किया है arsenic oxide solution से ठीक है, तो क्या करा है हमने arsenic oxide को पास किया है H2S में मतलब H2S को पास किया arsenic oxide में तो हमारे पास यहाँ पर देखने के लिए मिलता है double decomposition ठीक है, AS2 S3 plus thrice of H2, यह हमारा क्या है colloidal solution बन जाता है colloidal solution तो यह क्या है हमारे पास double decomposition double decomposition तो इस part का अण से क्या होगा double decomposition अब next part देख लेते हैं, next part में हमें कहा यह कि जब हमने एक भीम को पास करा है light key beam को arsenic oxide solution से पास किया तो क्या होगा ठीक है तो हमारा arsenic oxide solution कैसा है, सग्षोस्ट कैसा है यह colloid क्यख़्हाँ जब colloid के त्वह light beam को पास करते है तो क्या होता है कि जो particles है colloidal solution में colloidal particles those particles hierarchicals इंदेब कर देते हैं light को, जिस वजे से क्या होता है, उसका path हमें visible हो जाता है, light beam का path visible हो जाता है, और उस phenomenon को हम कहते है, tindal effect, तो यहाँ पे हमें क्या observe होगा, हमें observe होगा tindal effect, tindal effect, so इस part का answer है हमारे पस tindal effect, so यह हो गई हमारे 4 नहीं parts, so that's all for this question, thank you प्लासिक्स चुट्वेल से लेके नीट IIT जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जाधा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाथ्साप कीजिए अपने डाउट्स 8444 पर